Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India. तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, आपकी गोल्डन क्वेश्चन सीरीज ये जो चल रही है, जिसके अंदर हम हर सब्जेक्ट के कुछ ऐसे टॉपिक चूज कर रहे हैं जहां से जो क्वेश्चंस है वो आने की पॉसिबिलिटी वो सबसे ज्यादा है, और यहाँ से हम लोग 10-10 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। आज के इस क्लास में biochemistry का एक और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग कवर करेंगे, जिसका नाम है प्रोटीन्स। यहाँ से देखिए किस तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं, ये आज मैं आपको बताऊंगी। शुरुआत करते हैं और आगे चलने से पहले अगर आप लोग अभी तक Pharmacy India के दूसरे सोशल प्लेटफॉर्म्स के साथ नहीं जुड़े हैं, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक गिवन है। इसी के साथ ही साथ अगर आप इसी क्लास का पीडीएफ नोट्स लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है उसको ज्वाइन करना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर उसकी भी लिंक दी गई है, तो जाइए फटाफट से ज्वाइन हो जाइए। शुरुआत करते हैं हमारे पहले सवाल के साथ। क्वेश्चन क्या है? Match the following amino acid with their special groups. सवाल है मैच द फॉलोइंग से अमीनो एसिड दिए गए हैं और उनके कुछ स्पेशल ग्रुप्स दिए गए हैं जो कि उनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। Clear? Basically these are the R group. जो सब्सटीट्यूटेड ग्रुप होता है एक अमीनो एसिड के अंदर, वो ये दिया गया है जिसके साथ आपको मैच करना है। यहाँ से आप नंबर भी कमा सकते हैं, अपना टाइम भी बचा सकते हैं। वैलिन, थ्रियोनिन, मेथियोनिन, हिस्टिडीन या फिर प्रोलीन, ये पांच आपको सारे के सारे अमीनो एसिड दिए गए हैं। इनके पर्टिकुलरली जो आपके जो आर ग्रुप होता है वहां पर क्या क्या चीजें प्रेजेंट है ये गिवन है। चलिए, तो वैलिन का अगर देखा जाए, वैलिन के अंदर सिंपली ब्रांच चेन पाई जाती है। ए का होना चाहिए सेकंड, ए का होना चाहिए सेकंड। चलो दो ऑप्शन में गिवन है, ये हमने काट दिया। थ्रियोनिन की अगर मैं बात करूं तो थ्रियोनिन के अंदर पायरोलिडीन नहीं होता, इमिडाजोल नहीं होता है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप पाया जाता है। थ्रियोनिन का होना चाहिए फोर्थ, तो थ्रियोनिन का होना चाहिए फोर्थ, सही ऑप्शन हो जाएगा आपका सी। ए का सेकंड, बी का फोर्थ, सी का भी चेक कर लेते हैं। मेथियोनिन के अंदर बेसिक सी बात है थायो ईथर प्रेजेंट होता है। देन इसके बाद जो आपका हिस्टिडीन है उसके अंदर इमिडाजोल रिंग पाई जाती है and proline which is a amino acid. बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल आने की पॉसिबिलिटी यहीं से है, तो याद रखिएगा। ये इमिनो एसिड होता है, इसके अंदर पायरोलिडीन रिंग पाई जाती है। क्लियर? अब मैं आपको एक एक करके इसका स्ट्रक्चर दिखा देती हूँ ताकि आपको चीजें याद हो जाए कि वेलिन और ये सारी चीजें कैसे दिखाई देती है। ठीक है, चलो शुरुआत करते हैं। देखिए अगर मैं वेलिन की बात करूं, अच्छा पहले नॉर्मल अमीनो एसिड आप सभी लोग जानते होंगे, एक सी होता है, उसके अंदर एक एच होगा, एक कार्बोक्सिल ग्रुप होगा, एक अमीनो ग्रुप होता होगा। तो सिंपल सी बात है कि इतना पार्ट हर एक अमीनो एसिड में एज इट इज सेम रहता है।
है ना, सबके अंदर ये चीजें सेम है। इसके बाद अगर देखा जाए कि ये वाला जो ग्रुप है जिसको आप आर ग्रुप बोलते हैं, यही हर एक अमीनो एसिड के अंदर अलग होता है, है ना। मैंने आपसे कहा था वेलिन के अंदर सिंपली एक ब्रांच चेन पाई जाती है, तो ये आपको दिखाई दे रही है ब्रांच चेन। इसके बाद थ्रियोनिन के अंदर हाइड्रोक्सिल ग्रुप पाया जाता है, this is the hydroxyl group, clear. तो इस तरीके से आपको सारी चीजें पता होनी चाहिए। दिस इज वेलिन, ये थ्रियोनिन है, मेथियोनिन जिसके अंदर थायो ईथर ग्रुप पाया जाता है, हिस्टिडीन जो कि ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है, एंड दिस इज प्रोलीन जो कि सबसे अलग सबसे निराला स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जिसके अंदर पायरोलिडीन रिंग पाई जाती है, ये पायरोलिडीन रिंग है, क्लियर। तो इसको याद रखिएगा भाई, ये सबसे अलग है, पायरोलिडीन रिंग, ठीक है। सवाल पूछा जा सकता है प्रोलीन से, जो कि एक इमिनो एसिड भी है, इमिनो एसिड। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल, अगेन मैच द फॉलोइंग। तो अब से ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये आपके लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से है, primary structure, secondary structure, tertiary structure और quaternary structure, alpha helix, disulphide bond, hydrogen bond या फिर सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड। देखो आपको कुछ भी नहीं पता है, अगर आप कुछ भी नहीं जानते हो, इतना तो जानते होंगे कि जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होती है वो क्या होगी। मान लीजिए हमारी बॉडी है, बॉडी के बारे में बात हो रही है, तो हम किससे बने हुए हैं? हम सेल से मिलकर बने हैं। सेल से बाद में टिश्यू बना, टिश्यू से आपके ऑर्गन बने, ऑर्गन से पूरा ऑर्गन सिस्टम बना, देन हमारी बॉडी बनती है। This is our level of organisation. बिल्कुल एज इट इज आपके प्रोटीन्स का भी एक लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, है ना। ये लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसे होगा? पहले प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन आया, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद टर्शरी एंड टर्शरी के बाद क्वाटरनरी। इसी फॉर्म में आपका ये पूरा स्ट्रक्चर दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ इनकी खासियत दी है, है ना, जिसके साथ आपको मैच करना है। सोचो जरा, सेल हमारी बॉडी में सबसे सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म होती है। यहाँ देख के आपको ऐसा क्या लगता है कि सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म होगी? बताइए। क्या अल्फा हेलिक्स सबसे सिंपलेस्ट है? नहीं। क्या डाइसल्फाइड बॉन्ड सबसे सिंपलेस्ट है? नहीं। हाइड्रोजन बॉन्ड सबसे सिंपलेस्ट है? नहीं। लेकिन क्या सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड सबसे सिंपलेस्ट है? हाँ। तो प्राइमरी स्ट्रक्चर का जो हो जाएगा सही ऑप्शन वो है सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड। देखो क्या होता है बेसिकली, मान लीजिए ये एक माला जैसा स्ट्रक्चर जो आपको दिखाई दे रहा है, ये है आपके अमीनो एसिड, अमीनो एसिड जो कि आपस में जुड़ते हैं पेप्टाइड लिंकेज के थ्रू, पेप्टाइड लिंकेज के थ्रू, है ना। तो ये है आपका एक सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड और यही आपका एक प्राइमरी स्ट्रक्चर है। क्लियर? तो फर्स्ट का होना चाहिए फोर्थ। चलो भाई फर्स्ट का होना चाहिए फोर्थ। एक दो तीन ऑप्शन में गिवन है, अच्छा इसको काट दो फिर। चलिए इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं सेकेंडरी स्ट्रक्चर। अच्छा अब ये जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है, आपने सुना होगा कि further folding of primary proteins give rise to secondary structure of protein, है ना। यानी जब आप सेल मिलाते हो टिश्यू बनेगा, जब आप प्राइमरी प्रोटीन मिलाओगे तो सेकेंडरी प्रोटीन मिलेगा। ये जो सेकेंडरी प्रोटीन होते हैं ये दो तरीके के पाए जाते हैं, पहला अल्फा हेलिक्स, दूसरा बीटा प्लेटेड। क्लियर, मिल गया आंसर। क्या होना चाहिए? सेकंड का होना चाहिए ए। चलो ए के ऑप्शन में गिवन है तो सही ऑप्शन हो जाएगा आपका सेकंड। तो फर्स्ट का डी, सेकंड का ए सेकेंडरी स्ट्रक्चर। याद रखिएगा अल्फा हेलिक्स का ही एक और भाई है beta pleated, beta pleated sheets, ठीक है। ये दो तरीके के होते हैं आपके सेकेंडरी स्ट्रक्चर। देन उसके बाद अगर मैं टर्शरी, अ, स्ट्रक्चर की बात करूं तो जो आपका टर्शरी स्ट्रक्चर है उसके अंदर बेसिकली डाइसल्फाइड बॉन्ड्स पाए जाते हैं, है ना। और जो आपका क्वाटरनरी स्ट्रक्चर है उसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड्स पाए जाते हैं। अब मैं आपको एक छोटा सा आइडिया दे दूं कि क्वाटरनरी स्ट्रक्चर के अंदर कौन-कौन से बॉन्ड पाए जाते हैं। है, देखो सिंपली अगर आप टर्शरी के भी याद कर लोगे तो क्वाटरनरी के अपने आप याद हो जाएंगे। मैं टर्शरी के बता देती हूँ, क्वाटरनरी अपने आप याद हो जाएगा। टर्शरी के अंदर बेसिकली चार बॉन्ड्स आपको पाए जाते हैं। पहला हाइड्रोजन बॉन्ड, दूसरा इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड, इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड, ठीक है। तीसरा बॉन्ड जो इसके अंदर पाया जाता है वो है disulphide bond, disulphide bond, and fourth इसके अंदर वैन डर वाल फोर्स पाया जाएगा, वैन डर वाल फोर्सेस। अब सोचने वाली बात है कि टर्शरी से ही तो आपके क्वाटरनरी स्ट्रक्चर्स बनते हैं, तो जो प्रोटीन्स टर्शरी में है वो प्रोटीन क्वाटरनरी के अंदर है, सिंपल सी बात है। क्लियर? तो ये है आपके लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से पूरा सवाल, एंड आई होप कि मैंने सारी चीजें यहाँ पर कवर कर ली हैं, ठीक है। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। Which of the following is a 39 residue hormone of the anterior pituitary gland? अब सवाल है कि इनमें से कौन सा एक ऐसा 39 रेसिड्यू हार्मोन होता है, मतलब क्या मतलब है इसका कि एक ऐसा आपका, अ, यहाँ पर जो प्रोटीन गिवन है जिसके अंदर 39 अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं, है ना, और इसी के साथ ही साथ जो कि एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से भी सिक्रेट होता है। तो दो चीजें आपको यहाँ पर कवर करवा दी गई हैं। पहला सवाल तो आपका यही आ गया biochemistry से, दूसरा एचएपी का भी इसके अंदर आ गया है। क्लियर? तो बहुत ही बढ़िया हो गया, सोने पे सुहागा हो गया। 39 अमीनो एसिड का सिर्फ एक ही हमारे पास, अ, जो प्रोटीन है वो होता है जिसका नाम है एक हार्मोन, और वो है कॉर्टिकोट्रोपिन। ये जो कॉर्टिकोट्रोपिन है बेसिकली ये सिक्रेट किया जाता है आपके एडिनो हाइपोफाइसिस से। एडिनो हाइपोफाइसिस से क्या होता है एडिनो हाइपोफाइसिस? एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है। जो आपका एसीटीएच है, एड्रीनो कॉर्टिकोट्रोपिक, अ, हार्मोन, ये जो हार्मोन होता है ये हमारे एड्रीनल ग्लैंड पर काम करता है। बेसिकली आप एचएपी के अंदर पढ़ोगे, यहाँ मैं डिटेल में नहीं जाऊंगी, मैं सिर्फ आपको इतना बता देती हूँ कि इसके अंदर 39 अमीनो एसिड के रेसिड्यूज पाए जाते हैं। इसका काफी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर आपको देखने के लिए मिलता है, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर देखने के लिए मिलता है। ठीक है, मैं स्ट्रक्चर भी दिखा देती हूँ कैसा होता है, दिखा देते हैं कि किस तरीके का आपका कॉर्टिकोट्रोपिन दिखाई देता है। देखिए इस तरीके का स्ट्रक्चर है जिसके अंदर 39 टोटल अमीनो एसिड्स के रेसिड्यू पाए जाते हैं। अब आप खुद ही इमेजिन कर सकते हो कि कितना ज्यादा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर इसका पाया जाता होगा। क्लियर? देखिए एसीटीएच जो है बेसिकली हमारी बॉडी के अंदर काफी इंपॉर्टेंट काम करता है, है ना। देखा जाए जितने भी आपके हॉर्मोन्स हैं सारे के सारे प्रोटीन्स ही होते हैं, है ना, सारे के सारे प्रोटीन्स ही होते हैं। अब सिंपल सी बात आपको ये समझनी है कि हर एक प्रोटीन के अंदर कितने अमीनो एसिड के रेसिड्यू होते हैं। ऊपर ऊपर से ये चीज आप पढ़ लीजिए, यहाँ से सवाल पूछा जा सकता है। क्लियर? चलो आगे चलते हैं। Which of the following amino acid in myoglobin, a globular protein सभी लोग जानते हैं, is highly likely to be localized within the interior of the molecule? अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर क्या होता है मायोग्लोबिन? मायोग्लोबिन आपके मसल्स के अंदर ही पाए जाते हैं, ठीक है, मसल्स के अंदर पाए जाते हैं। ये एक तरीके के ग्लोबुलर प्रोटीन्स की कैटेगरी के अंदर आने वाली चीजें हैं और इसके अंदर एक ऐसा अमीनो एसिड पाया जाता है जो कि घूमता फिरता रहता है बेसिकली, ठीक है, घूमता फिरता रहता है, मतलब लोकलाइज होता रहता है एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह। कौन सा होगा? आर्जिनिन, वेलिन, एस्पार्टिक एसिड या फिर लाइसिन। इनमें से जो नॉन पोलर अमीनो एसिड है जिसका नाम है वेलिन, वो एक ऐसा इकलौता अमीनो एसिड होता है जो कि एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी, तीसरी से फिर पहली, ये, ये इस तरीके से लोकलाइज होता रहता है। लेकिन याद रखिएगा कि within the interior of a molecule, यानी उसी मॉलिक्यूल के अंदर अंदर ये सारी चीजें होंगी, है ना। रीजन आपको पता होना चाहिए कि क्यों होगा, क्योंकि ये एक नॉन पोलर अमीनो एसिड है, नॉन पोलर अमीनो एसिड है। यही इसको, ये खास बात जो होती है इसके अंदर, यही इसका एक कारण है कि ये एक ही मॉलिक्यूल के अंदर ही अंदर लोकलाइज्ड होता रहेगा, इधर से उधर घूमता रहता है, ये इसका एक रीजन है। आगे चलते हैं। What part of the amino acid structure determines what the unique chemical property of that amino acid will be? देखो आपको सुनने में ऐसा लग रहा होगा कि पता नहीं क्या ही सवाल आ गया, लेकिन मैं आपको अगर हिंदी में इसको, अ, चेंज करके बताऊँ कि क्या ये पूछ रहे हैं, देखो सुनो ध्यान से। इनका ये कहना है कि एक अमीनो एसिड के अंदर ऐसा क्या होता है जो कि उसे दूसरों से अलग बनाता है। अगर मैं एक नॉर्मल स्ट्रक्चर बनाऊँ, ये एक नॉर्मल स्ट्रक्चर होता है आपके अमीनो एसिड का, ठीक है, और ये चीज भी आपको पता होगी कि इतना स्ट्रक्चर हर एक अमीनो एसिड का सेम होता है, तो ऐसा क्या चीज है जो कि हर एक अमीनो एसिड को दूसरे से अलग बनाती है? वो क्या होगा? एक आर ग्रुप होगा कि नहीं होगा? आंसर क्या हो जाएगा? आर ग्रुप मिला। ठीक है, इस तरीके से आपको ट्राई करना है। जो सवाल पूछा जा रहा है वो पहले समझो, उसके बाद ये जो आपके ऑप्शंस होते हैं इनके तरफ चलो, क्योंकि हो सकता है इसी में से आपको आंसर मिल जाए। मिला कि नहीं मिला? बहुत ही सिंपल सवाल। ठीक है, ये जो आर ग्रुप होता है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपका सिंपलेस्ट अमीनो एसिड लेकर चलूं जो कि आपका ग्लाइसिन होता है, उसके अंदर आर की जगह एच आ जाएगा, एलेनिन में सी एच थ्री आ जाएगा। मतलब इसी तरीके से आपका जो आर ग्रुप होता है वो हर एक अमीनो एसिड के अंदर अलग-अलग होगा, जो उसकी एक यूनिक प्रॉपर्टी दर्शाता है। ठीक है, हर एक अमीनो एसिड में आर ग्रुप अलग होता है, किसी भी दो अमीनो एसिड का ये जो आर ग्रुप है ये सिमिलर नहीं होता है। ट्वेंटी अमीनो एसिड है हमारे पास, बीस के बीस अलग होते हैं, याद रखना। चलिए आगे चलते हैं। Next, match the following amino acid according to their polarity. अब पोलैरिटी के अकॉर्डिंग आपको इन अमीनो एसिड्स को मैच करना है। Non polar amino acid, polar amino acid, dispensable amino acid, indispensable amino acid. ठीक है, arginine, glutamine, alanine, leucine, glycine, serine, cysteine या फिर एस्पार्टेट। देखो नॉन पोलर अमीनो एसिड कौन से होते हैं और पोलर अमीनो एसिड्स कौन से होते हैं, बहुत ही सिंपल सी बात है। जो नॉन पोलर अमीनो एसिड्स होते हैं वो आपके बेसिकली जो होंगे वो है एलेनिन एंड ल्यूसीन। ठीक है, तो अगर आपको ये देख लो भैया तुम्हारे सामने आंसर ही आ गया है। नॉन पोलर अमीनो एसिड क्या क्या होंगे, एलेनिन एंड आपके ल्यूसीन होते हैं। बहुत बढ़िया, तो दो ऑप्शंस में गिवन था, चलो कोई नहीं। पोलर अमीनो एसिड आपके ग्लाइसिन एंड सेरीन होते हैं, तो बी का थ्री एक ही ऑप्शन में गिवन है, ऑप्शन नंबर थ्री आपका आ, सही हो जाएगा, है ना। मैं आपको एक बार डिफ्रेंसिएशन करवा देती हूँ, हर एक अमीनो एसिड को आप किस तरीके से क्लासीफाई करते हो। ठीक है, देखो अगर स्ट्रक्चरल ग्रुप के अकॉर्डिंग देखा जाए तो जो आपके अमीनो एसिड होते हैं वो पाँच पार्ट में डिवाइड होते हैं, जिसमें सबसे पहला नाम आता है नॉन पोलर अमीनो एसिड का, जो कि छह होंगे। ठीक है, दूसरा नाम आता है पोलर अमीनो एसिड का, है ना। तीसरा नाम आता है एरोमेटिक अमीनो एसिड का। फोर्थ आता है बेसिक, एरोमेटिक तुम लोग ऑलरेडी समझ चुके हो कि क्या होता है। फोर्थ आता है बेसिक एंड फिफ्थ आता है एसिडिक। ठीक है, अब ये polar, non polar, aromatic, basic और एसिडिक, इसके एग्जाम्पल से एज इट इज क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैच द फॉलोइंग में आ सकता है, तो इसीलिए हर एक चीज को आपको याद करके चलना है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे नॉन पोलर अमीनो एसिड के बारे में पूछूँ, ये छह होते हैं, कौन कौन से?
सारे के सारे अमीनो एसिड में से जो सबसे छोटे छोटे अमीनो एसिड है ना, वो सारे नॉन पोलर होते हैं। ठीक है, बात मानिए, जितने भी छोटे छोटे अमीनो एसिड है वो सारे नॉन पोलर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल एलेनिन है कि नहीं, simple, glycine simplest amino acid, isoleucine, leucine, methionine बस एक बड़ा है, और जो लास्ट होता है दैट इज वेलिन, जो कि अभी अभी आप लोग पढ़कर आ रहे हो गए याद, बहुत ही सिंपल है। बीस के बीस अमीनो एसिड में से जो सबसे सिंपलेस्ट अमीनो एसिड है वो सारे नॉन पोलर होते हैं। पोलर के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये चीज तो आपको याद करनी पड़ेगी। देखिए इसमें तो मैं कुछ हेल्प नहीं कर सकती हूँ आपकी। Serine, threonine, cysteine, proline, proline से सवाल कहीं से भी पूछा जा सकता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट अमीनो एसिड है, याद रखिएगा। ठीक है, इसी के साथ जो एस्पार्टेट होता है, ग्लूटेमाइन होता है, ये सब के सब क्या हैं, these all are polar amino acid. जो आपके एरोमेटिक अमीनो एसिड्स होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ तीन हैं, जो सबसे बड़े बड़े नाम है ना बीस के बीस अमीनो एसिड में, वो सब एरोमेटिक होते हैं। For example phenyl alanine, tyrosine, tryptophan, तीनों के तीनों सबसे बड़े बड़े अमीनो एसिड आपके एरोमेटिक अमीनो एसिड की कैटेगरी के अंदर आते हैं। इसके बाद बेसिक तो आप सभी लोग जानते ही होंगे, तीन ही होते हैं, लाइसिन, आर्जिनिन एंड थर्ड होता है हिस्टिडीन। क्लियर? ये तीनों के तीनों आपके असेंशियल अमीनो एसिड भी होते हैं, याद रखिएगा। Clear? Essential amino acids. And last है एसिडिक, बहुत ही आसान, जिसके नाम में एसिड आता है वो आपके एसिडिक है, जैसे कि एस्पार्टिक एसिड, जैसे कि ग्लूटामिक एसिड। अब देखो कहीं कहीं आपको एस्पार्टिक एसिड की जगह एस्पार्टेट दिख जाएगा, ग्लूटामिक एसिड की जगह ग्लूटामेट दिख जाएगा, बात सेम ही है। क्लियर? तो ये है classification of amino acid on the basis of structural group, on the basis of structural group. ठीक है, स्ट्रक्चरल ग्रुप, ये भी चीज आपको याद रखनी है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन आता है, which of the following characteristic describing a beta sheet is correct. अच्छा, अब सवाल आया है सेकेंडरी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से आपके प्रोटीन की, जो कि बीटा शीट्स है, ये क्या होती है। आपको एक करेक्ट ऑप्शन चूज करना है जो कि बिल्कुल सही तरीके से उसके कैरेक्टरिस्टिक को बयां करे। देखो इन क्वेश्चन में क्या होता है, कभी-कभी एक से ज्यादा ऑप्शंस हमको सही लगते हैं, लेकिन हमको ऐसा ऑप्शन चूज करना है जो कि सबसे ज्यादा मैच होता हो। ठीक है, ये बहुत सारे स्टूडेंट का प्रॉब्लम होता है, लेकिन कोई बात नहीं। Depicted by arrows pointing in N terminal direction, ये तो गलत है। Formed by hydrogen bonding between side chains in adjacent strands, ठीक है, इनका कहना है कि जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है ना वो एडजेसेंट स्ट्रैंड की जो साइड चेन्स है वहां पर होती है। Amino acid carboxyl groups lie रफली पैरेलल टू लॉन्ग एक्सिस, या फिर side chains can point either upwards और डाउनवर्ड। देखो अगर मैं एक नॉर्मल स्ट्रक्चर बनाऊं बीटा शीट का तो कैसा होता है, कुछ कुछ ऐसा होता है, ठीक है। क्या लग रहा है आपको देखकर, क्या लग रहा है कि जो आपकी दोनों साइड चेन है, या तो वो ऊपर की तरफ जा रही है या तो वो नीचे की तरफ जा रही है। लग रहा है कि नहीं लग रहा है? देखकर ही लग रहा है, ठीक है। तो सही ऑप्शन क्या होना चाहिए? Fourth, side chains can point either upwards और डाउनवर्ड्स। ऐसे नहीं जाएँगी, ऐसे नहीं जाएँगी, या तो ऐसे जाएँगी या तो ऐसे जाएँगी, याद रखिएगा। इसके बारे में कुछ दो तीन बातें हैं जो आप एक बार दे-, देख लीजिए, पढ़ लीजिए, ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए, है ना। ये है और ये रहा स्ट्रक्चर आपके बीटा शीट्स का, बीटा प्लेटेड शीट्स ये क्या होती हैं, है ना। देखो, can not be single chain polypeptide, common sense कि कभी भी सिंगल चेन पॉलीपेप्टाइड नहीं होती, क्योंकि सिंगल चेन पॉलीपेप्टाइड नहीं है तो भैया तीन से दस अमीनो एसिड के जो रेसिड्यूज हैं वो कंबाइन होते हैं, तब एक जाकर पूरा स्ट्रक्चर बनेगा। इसके बाद ये जो अमीनो एसिड है या तो ये लीनियर में या तो शीट लाइक स्ट्रक्चर में रह जाते हैं। मेरे पास पेपर नहीं है, नहीं तो मैं आपको बनाकर दिखाती लाइव कि किस तरीके का होता है। चलो खैर, स्किन फाइबर और फाइब्रिन इसके एग्जाम्पल्स हैं, एग्जाम्पल्स। इसके बाद एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आ जाता है कि इसके अंदर जो आपका एल्काइल ग्रुप पाया जाता है ना, एल्काइल ग्रुप, वो याद रखिएगा वो इनसाइड और आउटसाइड दोनों तरफ ओरिएंटेड होगा, ठीक है। अल्फा हेलिक्स के अंदर ऐसा नहीं होता है, बीटा प्लेटेड में ऐसा होता है। And then form by intermolecular hydrogen bonding. Intermolecular, intermolecular का मतलब है दो साइड चेन के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, ठीक है, तब ये आपस में बनेगा पूरा स्ट्रक्चर। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल आता है match the following test with their specific group होगा ये, है ना, ग्रुप सही है, और अमीनो एसिड। अब आपको कुछ टेस्ट दिए गए हैं और कुछ ग्रुप्स और अमीनो एसिड दिए गए हैं जिनके साथ आपको मैच करना है। Biuret test, guanidino, ninhydrin, alpha amino, xanthoproteic phenolic group, Millon's test, two peptide linkage, Sakaguchi reaction, benzene ring of aromatic amino acid. क्या होना चाहिए सही ऑप्शन? चलिए देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बायूरेट टेस्ट के बारे में। मैं आपको एक टेबल दूँगी बाद में, अभी ध्यान से सुनिए। बायूरेट टेस्ट किसके लिए किया जाता है? क्या ग्वानिडिनो ग्रुप के लिए नहीं, अल्फा अमीनो के लिए नहीं, फिनोलिक ग्रुप के लिए बिल्कुल भी नहीं, two peptide linkage, yes, two peptide linkage के लिए आपका बायूरेट टेस्ट परफॉर्म किया जाता है। तो ए का फोर्थ आपको दो ऑप्शन में गिवन है, इसको काट दीजिए। इसके बाद निनहाइड्रिन टेस्ट के बारे में बात करते हैं तो ये सबको पता होगा कि आपके जो अल्फा अमीनो एसिड्स होते हैं उनके लिए आपका निनहाइड्रिन टेस्ट परफॉर्म किया जाता है। तो देख लीजिए, ये रहा निनहाइड्रिन टेस्ट, चलो बी का बी ही होगा, सही ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। ए का फोर, बी का टू, सी का फाइव, डी का थर्ड एंड ई का वन। साकागुची ग्वानिडिनो, बिल्कुल सही है। ठीक है, सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। यस। अब मैं आपको एक टेबल देती हूँ जिसकी मदद से आप सारी चीजें चेक कर पाओगे। ठीक है, इस टेबल को आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, वहाँ पर आपको सारी चीजें मिल जाएँगी। देखिए इसके अंदर सारे टेस्ट है, रिएजेंट कौन सा यूज किया गया है, ऑब्जर्वेशन में क्या मिलेगा और किस अमीनो एसिड के लिए पूरी चीजें परफॉर्म की जाती हैं। बायूरेट टेस्ट में रिएजेंट के ओ एच और हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट एंड इसी के साथ सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट का इस्तेमाल करके ऑब्जर्वेशन में पर्पल कलर मिलेगा। यहाँ पर किसके लिए परफॉर्म किया जाता है? जो आपके पेप्टाइड बॉन्ड्स होते हैं ना, उनके लिए, है ना। ये चीज मैंने अभी अभी आपको करवाई है भैया, ये, ये सही हो जाएगा। क्लियर? तो इस तरीके से सारी चीजें मैंने यहाँ पर लिख दी हैं। एक टेबल ये है, एक ये है और एक ये है। सारे के सारे टेस्ट इसके अंदर गिवन है। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, बता रही हूँ बहुत काम की चीज है। आगे चलते हैं। Which of the following amino acid is commonly found in the turns and loops of proteins contributing to their flexibility? अब ये बड़ा अच्छा सवाल है, ये एक ऐसा सवाल है, इनका कहना है कि इनमें से ऐसा कौन सा अमीनो एसिड होता है जो कि बेसिकली टर्न्स एंड लूप्स पर पाया जाता है। मान लीजिए कि ये मेरा एक प्रोटीन का स्ट्रक्चर है, तो यहाँ, यहाँ, यहाँ और यहाँ टर्न्स एंड लूप्स पर कौन सा अमीनो एसिड पाया जाता है जिसकी वजह से जो प्रोटीन है उसकी फ्लेक्सिबिलिटी आती है, है ना। ये आपका सवाल है। प्रोलीन, सिस्टीन, फिनाइल एलेनिन या फिर ट्रिप्टोफैन। खुद ही सोचिए क्या होना चाहिए इसमें से सही ऑप्शन। मैं बता देती हूँ, सही ऑप्शन जाएगा आपका ए, प्रोलीन, जो कि है इमिनो एसिड। ठीक है, इमिनो एसिड। अब इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि ये क्या होता है। देखिए जो प्रोलीन है वो बेसिकली पाया जाता है टर्न्स एंड लूप पर, ये चीज मैंने आपको बता दी है, क्योंकि इसके अंदर यूनिक साइक्लिक साइड चेन पाई जाती है। किसकी पाई जाती है? पायरोलिडीन की साइड चेन पाई जाती है। ठीक है, और इसीलिए याद रखिएगा कि अमीनो एसिड भी होता है, अमीनो एसिड बार बार ये चीजें आपके सामने आ रही है, बार बार इस एक अमीनो एसिड से सवाल आया जा रहा है, तो याद रखना कि ये कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी, चलिए इसी साइड चेन की वजह से ये इसको रिजिडिटी भी प्रोवाइड करेगा, फ्लेक्सिबिलिटी भी प्रोवाइड करेगा और आपका, अ, फैसिलिटेटिंग प्रोटीन फोल्डिंग, मतलब अच्छे से फोल्डिंग उसको प्रोवाइड करेगा। ये स्ट्रक्चर होता है आपका इतना, ठीक है, ये देख लीजिए, क्योंकि वही इतना तो सेम ही है सारी चीजें। ठीक है, तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? प्रोलीन, और उसके बारे में सब कुछ मैंने आपको बता दिया है।
अब चलते हैं हमारे लास्ट सवाल की तरफ। Match the following, collagen, trypsin, insulin and GLUT4। Glucose transport hormone, intercellular ground substances और एंजाइम। ये जो आपके, अ, बेसिकली बॉडी के अंदर जो अलग-अलग तरीके के प्रोटीन्स पाए जाते हैं ना, वहाँ से सवाल आया है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है तो इसीलिए एक सवाल मैंने यहाँ पर डाल दिया है। बताइए फटाफट से कि क्या होगा, कोलेजन क्या है, अ, ट्रिप्सिन क्या है, इंसुलिन क्या है, या फिर जी एल यू टी जो होता है वो क्या होता है। देखो कुछ भी नहीं पता आपको, कोलेजन तो पता होगा, ट्रिप्सिन तो पता होगा, इनको भी छोड़ो, इंसुलिन तो पता होगा। क्या होता है इंसुलिन, हार्मोन होता है कि नहीं होता है। सी का सेकंड देख लो कहाँ पर गिवन है, दो ऑप्शन में गिवन है, इसको काट दो, इसको काट दो। इसके बाद आगे चलते हैं, बी को देख लेते हैं। ट्रिप्सिन क्या है, एक तरीके का एंजाइम है, क्योंकि ये प्रोटीन के डाइजेशन में हेल्प करता है, है ये प्रोटीन ही, क्योंकि सारे एंजाइम बेसिकली अल्टीमेटली आपके प्रोटीन्स ही होते हैं, ठीक है। तो आपका ट्रिप्सिन का होना चाहिए फोर्थ, है ना, मिल गया आंसर, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। चलो तो थोड़ी सी चीजें देख लो इसके बारे में। कोलेजन एक तरीके का, अ, जो है वो बेसिकली देखा जाए तो that is a type of extra cellular protein, जो कि कनेक्टिव टिश्यू का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसको फ्लेक्सिबिलिटी, कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी, ये सारी चीजें प्रोवाइड करने में मदद करता है, ठीक है। अ, ट्रिप्सिन मैंने आपको बता ही दिया है, बेसिकली आपकी बॉडी के अंदर ये इनएक्टिव फॉर्म में पाया जाता है, किसी दूसरे की मदद से एक्टिवेट होगा, देन उसके बाद प्रोटीन के डाइजेशन में हेल्प करेगा। इसी की तरह इंसुलिन क्या है, एक पैनक्रियाटिक हार्मोन है जो कि एक हाइपोग्लाइसेमिक हार्मोन होता है। इसका काम है हमारी बॉडी के अंदर ग्लूकोज लेवल को कम करना, ग्लाइकोजन सिंथेसिस को बनाना, ठीक है। Insulin is a pancreatic hormone जो कि आपके मे-, अ, कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करेगा, यानी ये एक हाइपोग्लाइसेमिक, हाइपोग्लाइसेमिक हार्मोन है, ये चीज याद रखिएगा। इसका काम ही ये है ग्लूकोज के सिंथेसिस को कम करना, ठीक है। ये ग्लूकोज को कन्वर्ट कर देता है, है ना, किसके अंदर, ग्लाइकोजन के अंदर, ताकि देखो भाई तुम एक रोटी खा रहे हो, उसके बाद तुमने तीन रोटी और खा ली, तो तुम्हारा तो ग्लूकोज लेवल बढ़ जाएगा, है ना, क्योंकि तुम स्टार्च खा रहे हो, अल्टीमेटली स्टार्च ग्लूकोज के अंदर टूटेगा, इसीलिए आपके ग्लूकोज को स्टोर कर लिया जाता है in the form of glycogen, जिसमें आपका इंसुलिन मदद करता है, ठीक है। और बाद में जब जरूरत पड़ेगी तो आपका ग्लूकोज दोबारा बन जाएगा, तो ये चीजें मेंटेन होकर चलती हैं। एंड जो आपका ग्लट फोर होता है वो एक प्रोटीन है जो कि ग्लट फोर जीन के थ्रू एनकोड किया जाता है। क्लियर? चलिए, ये एक इंसुलिन रेगुलेटेड ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर है, ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर फोर, इसकी फुल फॉर्म भी लिख लीजिए, ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर फोर, ठीक है। क्या होता है ये? ये आपके एडिपोज टिश्यूज के अंदर और बेसिकली स्ट्रिएटेड मसल्स के अंदर, कौन सी होती है? स्केलेटल मसल्स, स्केलेटल और कार्डियक मसल्स के अंदर पाया जाता है, कार्डियक मसल्स के अंदर पाया जाता है, है ना, ये होता है। क्लियर, समझ आया? ठीक है, सारी चीजें क्लियर हो गई हैं। इसी के साथ आपके प्रोटीन्स के बेस्ट टेन एमसीक्यूज खत्म होते हैं। और याद रखना, अगर आप GPAT की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप किसी दूसरे फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, दोनों के लिए ही ये क्वेश्चंस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसी तरीके से मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में एक और नए टॉपिक के बेस्ट एमसीक्यूज के साथ। तब तक के लिए stay tuned with Pharmacy India. Thank you.